हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। सेमेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं Orient Green Power company limited है। क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ गए हैं, तो कैसे आए रिजल्ट उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये वही शेयर है जो दो रुपये के अराउंड trade कर रहा था, उसके बाद हम लोगों ने इसमें निवेश किया था और काफ़ी अच्छा रिटर्न बना था। मैं अगर आप लोगों को मैं दिखाऊं, अगर हम लोग यहाँ पे ओल्ड वीडियो सर्च करते हैं अपने इस चैनल पे, तो हम लोगों को देखने को मिलेगा कि मतलब किस प्राइस रेंज में उस टाइम पे शेयर था। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे ओरिएंट ग्रीन सर्च किया, ये देखिए दो साल पहले ये तीन रुपये के अराउंड देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद ये सोलह रुपये से भी ऊपर गया। मतलब दोस्तों हम लोगों को बहुत ज़्यादा रिटर्न, मतलब पाँच सौ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न बहुत जगह पे हम लोगों को ये कंपनी इक्कीस रुपये से ऊपर जाती हुई दिखाई दी, तो वहाँ पे और भी ज़्यादा परसेंटेज बढ़ता चला गया। मैंने आप लोगों को जब भी ये शेयर रिकमेंड किया था तो स्टार्टिंग में मैं हमेशा बोलता था डबल होने का दम रखता है शेयर, और उसी प्रकार से ये परफॉर्म भी एक साल पहले ही हम लोगों ने सौ परसेंट इसमें अचीव किया था। इसके ऊपर मैंने शॉर्ट वीडियोस में भी आप लोगों को बताया था थर्टी सेकेंड रिकॉर्ड करके कि किस रेंज से कहाँ तक ये शेयर ग्रो किया, वापस से ये क्यों इतना ग्रो करता था, उसके ऊपर भी हम लोग इसमें चर्चा करेंगे कि क्या ऐसा था जो इस शेयर को इतना आगे तक पुश करता रहा, वो सारी चीज़ों पे बात करेंगे। क्वार्टर फोर रिजल्ट को भी समझेंगे कि कैसा एफ आई ट्वेंटी थ्री का लास्ट क्वार्टर रिजल्ट आया है, और उसी के साथ हम लोग नेक्स्ट एफ आई में आगे बढ़ जाएंगे, जिसके काफ़ी उम्मीद रहती है इन शेयरों से, क्योंकि दोस्तों ये ऐसे शेयर हैं जो solar energy, wind energy, green energy के ऊपर, ग्रीन पावर के ऊपर ज़्यादा वर्क कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, निवेश कर रहे हैं, एनर्जी जनरेट कर रहे हैं, जो अपने वातावरण पे कोई इफेक्ट ना डाले, वैसी एनर्जी सेफ फ्रेश एक तरीके से ग्रीन एनर्जी में काउंट किया जाता है, उस प्रकार से एनर्जी बना रहे हैं, तो वो काफ़ी अच्छी साबित होगी। अब जैसे कि दोस्तों इसकी कंडीशन कैसी चल रही है इसके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फटाफट समझते हैं, काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। देखिए दोस्तों Orient Green Power जो है नौ रुपये के अराउंड trade कर रहा है। इलेक्ट्रिकल यूटिलिटीज़ मतलब जहाँ पे बिजली का यूज है उस फील्ड में ये काम कर रही है। करंटली जो दोस्तों हम लोगों को डाटा देखने को मिलेगा उस हिसाब से कुछ अभी ग्रोथ नहीं दिखेगी, बट अगर आप पुराने रिकॉर्ड देखेंगे तो बहुत तगड़ा रिटर्न यहाँ से हम लोगों को मिला था। अब जैसे कि कंपनी का जो मेन फोकस रहता है दोस्तों वो एनर्जी, जो ग्रीन एनर्जी है उन पे रहता है और उसी फील्ड पे ये लगातार कंपनी इन्वेस्टमेंट कर रही है, ग्रोथ भी कर रही है। तो समझने में काफ़ी कुछ है, समझते हैं इसकी फाइनेंशियल कंडीशन से। सबसे पहले ओरिएंट ग्रीन मतलब इसकी मार्केट कैपिटल की बात करें तो अब मार्केट कैपिटल काफ़ी कम हुई है क्योंकि बहुत इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, बहुत सारे निवेश पे ऑलरेडी प्रोजेक्ट पे वर्क चल रहा है, तो कुछ इतना रहता नहीं है। पर वापस से याद रखिएगा इसमें निवेश बढ़ेगा और ये बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगी, बूस्ट लेगी। मतलब 12 महीने की बात करें तो 57.6% इसका प्रॉफिट ग्रोथ रहा है। क्वार्टर वाइज रिजल्ट इसके मतलब सेल में जो नंबर है इसमें कमी देखने को मिलती है और क्वार्टर वाइज रिजल्ट में भी इसके कमी देखने को मिलती है। अगर इसकी प्रोमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो 32.5 की रहती है, फेस वैल्यू 10 है, मतलब शेयर एक बार भी स्प्लिट नहीं है। बुक वैल्यू इसकी छः रुपये सत्तानवे पैसे है और उस हिसाब से हम लोगों को एक तरीके से सही रेंज में खरीदने के लिए मिल जाता है। और ऑल टाइम हाई की बात करें तो फोर्टी सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे तक, मतलब यकीन करिए दोस्तों दो रुपये नब्बे पैसे से ये शेयर हम लोगों को इतना अच्छा, इतना ऊपर तक जाता हुआ दिखाई पड़ता है, तो कितना ज़्यादा इसमें रिटर्न बना है। इसी चलते इस शेयर को हम लोग काफ़ी लंबे टाइम से मॉनिटर करते हुए आ रहे हैं। अब इसकी कंडीशन और बाकी चीज़ों पे बात कर लेते हैं। तो क्वार्टरली रिजल्ट देखिए मार्च 2023 का आ चुका है, जो कि क्वार्टर फोर का है। हम लोग पिछला क्वार्टर भी देखेंगे, लास्ट ईयर से भी कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले इसके ओ एम पी पे देख लेते हैं, वो पी एम देख लेते हैं, मतलब जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उस पर बात कर लेते हैं। तो 49% का इसका ऑपरेटिंग मार्जिन रहा है, जो कि लास्ट ईयर 44% था, तो उससे नंबर बढ़े हैं। पर ये जो कंपनी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी ऐसी चीज़ों पे, तो इन पे आप लोगों को एक चीज़ पता लगती होगी कि इन पे जो खर्च है, इन पे जो मतलब इनको मेंटेनेंस का चार्ज है, वो सब स्टार्टिंग में तो निवेश करते समय बहुत ज़्यादा होता है। जैसे आप खुद अपने घर पे जब सोलर पैनल लगाते हैं तो स्टार्टिंग में हम लोग साढ़े तीन लाख का बोलिए लगा लिए, ठीक है, सोलर पैनल लगा लिए। एक बार हम लोगों ने इतने का लगा लिया, उसके बाद कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं रहता। महीने में हम लोगों को एक बार बस सफाई करनी रहती है, तो वो उसमें हम लोग खुद ही कर लेते हैं, तो उसमें कोई खर्चा नहीं है। उसके बाद कुछ इतना मेंटेनेंस का चार्ज रहता नहीं है, तो समझिए। और इसके बाद इसकी लाइफ टाइम कितना, मतलब 25 साल 20 साल तक इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती सोलर पैनल में। तो इस प्रकार से आपको एक रफली आइडिया लग जाएगा कि आप अगर इसी चीज़ को बहुत बड़े स्तर पे सोचें तो क्या होता है कि ये लोग बहुत बड़ी सेल कर रहे हैं एनर्जी की, पर उस पर खर्चे बहुत कम आते हैं और उसी वजह से इनका जो प्रॉफिट रहता है वो काफ़ी अच्छा रहता है। और गवर्नमेंट को टैक्स भी नहीं देना रहता, क्योंकि विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी पे अगर जो कंपनियां काम कर रही हैं वो ऑलरेडी सब्सिडीज के मतलब लाभ में रहती हैं और उसी वजह से इनको कोई टैक्स नहीं पे करना पड़ता। मतलब ये जितनी अर्निंग करें और आगे निवेश करें उतना बेटर है। तो इस वजह से ये कंपनियां काफ़ी अच्छा यहाँ पे हो जाती हैं। पर जैसा कि इस बार का नंबर देखने को मिलेगा कि इस बार लॉस में रहा है। प्रॉफिट मार्जिन जैसे आप देखेंगे 81 75% तक का भी देखने को मिलता है, क्योंकि ये डिपेंड करता है दोस्तों किस टाइम पे कितनी प्रकार से सेल हो रही है। तो आप हमेशा देखेंगे जो जून के बाद से है, क्योंकि बहुत अच्छा काउंट किया जाता है, जुलाई से लेके आप इसका डाटा सितंबर तक देखेंगे, वहाँ पे हर बार आपको देखने को मिलेगा कि इसकी सेल काफ़ी अच्छी हुई है। अब ऐसा क्या है, अभी मैं आपको एक चीज़ नोटिस कराता हूँ जो काफ़ी अच्छी है। ये देखिए, ये सितंबर का डाटा देखिए, हर बार हर साल के सितंबर का डाटा। अब ऐसा क्या हो रहा है, क्योंकि विंड एनर्जी के लिए हो सकता है ये मौसम बहुत अच्छा है और सोलर एनर्जी के लिए सबसे अच्छा मौसम ये काउंट किया ही जाता है, क्योंकि जुलाई से सितंबर के बीच में बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं होती, पर रोशनी का जो प्रकाश है वो बहुत अच्छा होता है और इस टाइम पे सोलर एनर्जी जो है वो काफ़ी अच्छा तरीके से जनरेट कर पाती है। सोलर पैनल दोस्तों हम लोगों को लगता है, मतलब नॉर्मली जिनको इतना ज़्यादा अच्छे से आइडिया नहीं है उनको ऐसा लगता होगा कि इसको बहुत ज़्यादा कड़ी धूप चाहिए, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जब इसके पैनल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं तब भी ये जो बिजली बनाने की क्षमता होती है सोलर पैनल की वो थोड़ी कम हो जाती है। पर क्योंकि जुलाई के बाद से आपको देखने को मिलेगा कि रोशनी तो भरपूर रहती है, मौसम में भी थोड़ा चेंजेस रहता है, क्योंकि यहाँ से रेनी सीजन देखने को मिलता है, तो किसी दिन बारिश हुई, किसी दिन साफ धूप रही, तो इस मौसम में अच्छी बिजली बन पाती है। और क्योंकि ये कंपनी का जो बिजनेस है वो ज़्यादातर विंड एनर्जी पे है, तो मेरे को लगता है जुलाई से सितंबर के बीच में जो एयर है, हवा बहती जो है, विंड जो है, वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे रहती होगी और इसी वजह से जो इसका आ, सेल है, क्योंकि ज़्यादा बिजली बना पा रही है, तो उस वजह से ग्रोथ हमको देखने को मिलती है। यहाँ पे देखिए मेंशन भी है कि काफ़ी बड़ी मात्रा में ये लोग जो बिजली है विंड एनर्जी से बनाते हैं। तो ओवरऑल बात करें इस कंपनी की, तो इस बार इसने 33 करोड़ का नेट प्रॉफिट किया है, जो कि बहुत अच्छा है, क्योंकि आप लोग दोस्तों 2012 से देखेंगे 2019 तक लगातार नंबर नेगेटिव में रहे, क्योंकि ऐसी कंपनियों के लिए कोई इनिशिएटिव निकाला ही नहीं जाता था गवर्नमेंट की तरफ से, जबकि इतने अच्छे फील्ड में काम कर रही है तो जाहिर सी बात है गवर्नमेंट को इस चीज़ को बढ़ावा देना चाहिए। चलिए अब की जो गवर्नमेंट है इस पर बढ़ावा दे रही है, क्योंकि आप लोगों भी अभी सोलर पैनल खरीदने जाएंगे तो उस पर आपको सब्सिडीज मिलती है, पर भले ही गवर्नमेंट कितनी भी सब्सिडीज प्रोवाइड करे, पर जिस कंपनी से आप खरीदते होंगे वो आपको मतलब नॉर्मल पब्लिक को इतना आइडिया नहीं होता है, तो वो लोग आपको मतलब एक तरीके से कह लीजिए उल्लू बना दिए, जो भी कह लीजिए, वो वहाँ पे सब्सिडीज कम करके सेल करते हैं, ताकि उनको तो प्रॉफिट होता है क्योंकि उनको तो गवर्नमेंट की तरफ से अच्छी सब्सिडीज मिल रही है, बट नॉर्मल पब्लिक को वो नॉर्मली प्रोवाइड नहीं करते। तो उस चीज़ में लोगों को लगता है कि गवर्नमेंट सोलर पैनल पे इन चीज़ों पे इतना वर्क क्यों नहीं कर रही है, बट स्टिल अब अगर आप किसी जानी मानी कंपनी से परचेज करते हैं सोलर पैनल तो वहाँ पे वो आपको सही परसेंटेज की जो मार्जिन है सब, मतलब जहाँ पे सब्सिडीज़ है वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो इन चीज़ों को ज़रा रिसर्च करिए, आपको जाहिर सी बात है मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इनको भी देख सकते हैं। और जो लोकल होते हैं वो भी इन चीज़ों में मैंने नोटिस किया है कि हमारे साइड में जो लोकल हैं वो सोलर जो सेल, सोलर पैनल जो सेल कर रहे हैं, चीज़ें उनकी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, वो लोग ठीक ठाक परसेंटेज दे रहे हैं। तो इन चीज़ों पे भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। अब जैसे जैसे, जैसे टाटा पावर हो गया, इसका काफ़ी माना जाना सोलर पैनल बिकता है, तो उस प्रकार से आप देख सकते हैं। हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे बात करें तो यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा 32.53% प्रमोटर्स के पास है, 63.88% हम लोगों की तरह जो इंडिविजुअली होल्ड कर रहे हैं उनके पास है। तो ठीक ठाक इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके चार्ट पे बात करें तो लास्ट टाइम जब मैंने आपको अपडेट किया था तो यहाँ पे कुछ जोन बताया था कि सात रुपये और सॉरी आठ रुपये पंद्रह पैसे को ध्यान में रखते हुए दस रुपये से नीचे पे आप खरीदारी कर सकते हैं। अभी भी उस जोन में है तो खरीदारी करिए। और इसको आप लोग बारह रुपये सत्तर पैसे पे लेबल है, इसके ऊपर क्लोजिंग करता है अच्छे नंबर के साथ, तो इसमें हम लोगों को पंद्रह रुपये, सत्रह रुपये, उन्नीस रुपये और उससे अब के टारगेट मिल सकते हैं। इस कंपनी को ज़रूर से आप long term के हिसाब से देख के चल सकते हैं क्योंकि बहुत अच्छा शेयर ये साबित होएगा। तो यही अपडेट हो जाएगा green Orient Green Power company limited पे। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।